स्वागत है आप सबका इस WordPress Couse के सिक्सटीन वीडियो में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा how to change Timezone, time format, date format in WordPress. ये इस वीडियो में हमारे टॉपिक कवर होने वाला है। तो अगर आपको नहीं मालूम है तो ये पूरा एक WordPress का कोर्स चल रहा है, जिसमें आपको स्टार्ट से एंड तक पूरा WordPress वेबसाइट कैसे बनती है, क्या चेंजेस कैसे करते हैं, कुछ बताने वाला है। तो उसको फॉलो करने के लिए आप I card को चेकआउट कर सकते हो, वहाँ से आपको इस प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। तो खैर छोड़िए, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि काफी लोग मुझसे पूछते हैं आप कौन सी होस्टिंग यूज कर रहे हो, तो इसमें हम यूज कर रहे हैं वेब होस्टिंग ब्लू होस्ट की, और ब्लू होस्ट का हम यूज कर रहे हैं इसमें चॉइस प्लस प्लान। वो मैं क्यों सिलेक्ट कर रहा हूँ और आपको एक वेब होस्टिंग कैसे सिलेक्ट करनी चाहिए उसका एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, आपको I card में मिल जाएगा। उसको देखने के बाद ही ब्लू होस्ट को आप सिलेक्ट करना, और वो सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए मैंने ब्लू होस्ट को सिलेक्ट किया है। और अगर आप ब्लू होस्ट को बाय करोगे तो नीचे दिए गए अफिलिएट लिंक से बाय करना, उससे आपके कोई कॉस्टिंग पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा, पर मुझे मिल जाएगा मेरा अफिलिएट कमीशन। और उसके बदले में जो मेरा ये WordPress की सेटअप सर्विस है, जिसका मैं चार हज़ार एक साइड का चार्ज करता हूँ, वो आपको मेरी तरफ से मिल जाएगा फ्री में। अगर आप मेरे अफिलिएट लिंक से बाय करोगे और इसको क्लेम करना है आपको इस सर्विस को, तो बाय करने के बाद आपको ब्लू होस्ट की तरफ से एक ईमेल आएगा जिसमें आपको आपका इनवॉइस मिलेगा, उसका पीडीएफ डाउनलोड करके आपको Shrey at the rate blogging Raptor dot com पे मेल कर देना है। आपको मेरी तरफ से ये WordPress सर्विस फ्री में मिल जाएगी। सबसे पहले आपके डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाना है और वहां से आपको जाना है settings के टैब में। settings के टैब में हम जाएंगे जनरल में। जनरल में आने के बाद आप थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है Timezone. तो Timezone अभी आप देख सकते हो हमारा यूटीसी, तो मुझे ये चाहिए इंडिया के रिलेटेड हो आईएसटी, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। हमारा Timezone एशिया के हिसाब से आएगा, तो मैं यहाँ पे एशिया में जाऊंगा और यहाँ पे हमारी जो भी सिटी है, स्टेट है, उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे हमें कोलकाता मिलेगा क्योंकि इंडिया का कोलकाता Timezone रहता है, कि मैं ये रहा कोलकाता। आपका जो भी कॉन्टिनेंट है आपको उसमें आपका सिटी नेम या फिर कोई भी आपका देश का एक स्टेट का नाम मिल जाएगा, आप उसको सिलेक्ट कर लेना। ठीक है, तो हमारा ये Timezone यहाँ से सिलेक्ट हो गया है। अब आता है हमारा Date Format. तो Date Format अभी हमारा फरवरी 24 2023 इस तरीके से आ रहा है, मतलब मंथ, डेट और ईयर आ रहा है। जैसे हम इंडिया में यूज करते हैं, सबसे पहले हम डेट बोलते हैं, फिर मंथ बोलते हैं, फिर ईयर यूज करते हैं। तो ये रहा हमारा डेट, मंथ और ईयर, मतलब डी एम वाई। हम इसको कर लेंगे यहाँ से सिलेक्ट। तो हमारा डेट, अगर मैं आपको यहाँ पे पोस्ट के सेक्शन को ओपन करके दिखाऊं तो देख सकते हो अभी हमारे यहाँ पे जो डेट आ रही है वो इस तरीके से दिखाती है, और हमारा time जो है वो ए एम यहाँ पे यूटीसी दिखा रहा है। अभी जैसे दोपहर के पौने दो बज रहे हैं, अगर मैं इसको इस टाइम पे पोस्ट करूंगा तो वो इंडिया के टाइम से पोस्ट नहीं होगा, वो यूटीसी के हिसाब से पोस्ट होगा, और जो टाइम वो यूटीसी का चल रहा होगा। और Time Format आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। Time Format होता है हमारा ए एम, पी एम या फिर ट्वेंटी फोर आवर वाला फॉर्मेट, उस हिसाब से। अभी आप देख सकते हो हमारा ये ए एम है, मतलब स्मॉल में आपको दिखाना है। अगर आपको कैपिटल में ए एम दिखाना है तो आप कैपिटल में दिखा सकते हो। आपको twenty four hour format use करना है तो आप फिर इसको सिलेक्ट करोगे। तो मुझे नॉर्मल नाइन्टी नाइन वाला ए एम वाला चाहिए तो मैं उसको सिलेक्ट करूंगा। और यहाँ पे आता है वीक स्टार्ट ऑन, तो अगर आपको वीक स्टार्ट भी करना है कि आपका वीक कहीं जगह पे वीक संडे को स्टार्ट होता है, कहीं मंडे को होता है, तो उस हिसाब से आप कोई भी वीक स्टार्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। और उसके बाद सिंपली आपको नीचे आके क्लिक करना है सेव चेंजेस पर। ओके, तुम्हारी settings चेंज हो गई है। तो आप देख सकते हो हमारा सबसे पहले यहाँ पे डेट आ गया, फिर मंथ आ गया और हमारा ईयर आ गया। हमारा Timezone भी यहाँ पे सब चेंज हो चुका है और हमारा Timezone भी आप देख सकते हो यहाँ से कोलकाता का हो गया है। जो Date Format है हमारा वो भी हमारा, वो तो मैंने आपको बता ही दिया है। और जो फॉर्मेट है Time Format, वो हमारा ये हो गया इस तरीके से आप देख सकते हो। तो Umeed karta hu aapko समझ में आ गया होगा कैसे आप अपने WordPress वेबसाइट का Time Format, Date Format और Timezone कैसे चेंज कर सकते हो। कोई भी दिक्कत होती है आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हो। और इस पूरे WordPress Couse को फॉलो करने के लिए आप यहाँ से इस प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हो, तो आपको सारे पुराने वीडियोस यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और आगे आने वाले वीडियोस के लिए आप यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब करो। और क्या मिलता है अगले वीडियो में।